दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी कहती है कि उसे क्रेडिट लेने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, उन्हें सिर्फ काम पर विश्वास है, उनका काम बोलता है, जनता उनकी कामों को सराहती है, जनता उन्हें सराखों पर बिठाती है, इसीलिए तो दो दो बार सत्ता में चुनकर उन्हें भेजा गया है। बहुमत वाली सरकार लेकर आई है BJP, सिर्फ काम ही बोलता है, ऐसा BJP के नेतागण जमीनी स्तर पर दावा करते हैं। लेकिन इसी क्रेडिट लेने के चक्कर में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की जो धुलाई हुई है दोस्तों, जो पिटाई हुई है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से अब वायरल हो रहा है। काम करने वाली पार्टी के कार्यकर्ता क्रेडिट लेने पहुंचे थे कि इसका क्रेडिट मुझे मिलना चाहिए, BJP को मिलना चाहिए, भारतीय जनता पार्टी को, लेकिन क्रेडिट तो मिल ना सका, उल्टा पुलिस वालों ने दौड़ा दौड़ा कर जबरदस्त तरीके से पीटा है। मैं बात कर रही हूँ राजस्थान की। राजस्थान में चुनाव है और चुनाव से पहले प्रधानमंत्री ने अपने एक एक कार्यकर्ताओं को कहा है, जिस जिस राज्य में चुनाव है, जहां जहां चुनाव है, आपको जमीन पर उतरकर काम करना है। और प्रधानमंत्री के पूरे इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर रही है BJP के कार्यकर्ताओं के जरिए। BJP के कार्यकर्ता पूरा इंस्ट्रक्शन फॉलो कर रहे हैं और इसी इंस्ट्रक्शन फॉलो करने के चक्कर में BJP कार्यकर्ताओं को पुलिस ने जबरदस्त तरीके से धुन दिया, दौड़ा दौड़ा कर पीटा है दोस्तों। दरअसल राजस्थान में मंत्री जो है राजस्थान के, वो किसी चीज़ का उद्घाटन करने जा रहे थे। पूरी खबर मैं बताऊंगी, पहले आपको ये थोड़ा सा बता दूं कि वो उद्घाटन करने जा रहे थे, उनके काफिले को रोका जा रहा था BJP के कार्यकर्ताओं के जरिए, लेकिन काफिला तो रुका नहीं, उल्टा पुलिस वालों ने इन कार्यकर्ताओं को जबरदस्त तरीके से पीटना शुरू कर दिया। पीटना इसलिए शुरू कर दिया क्योंकि ये पुलिस वाले से भिड़ते हुए नजर आए। हालांकि यहाँ पर BJP के कार्यकर्ता जो है क्रेडिट लेने आए थे, उन्होंने कहा था भारत सरकार ने भी इस योजना में पैसा लगाया है, तो फिर राजस्थान के मंत्री इसका क्रेडिट कैसे ले सकते हैं, कांग्रेस इसका क्रेडिट कैसे ले सकती है। इसलिए ये हुजूम, ये भीड़ BJP के कार्यकर्ताओं के जरिए मंत्री साहब का काफिला रोकने आया। उसके बाद क्या हुआ वो आपके सामने है। सबसे पहले मैं दैनिक दैनिक भास्कर की, जी हाँ, दैनिक भास्कर की ये खबर आपको दिखाना चाहूंगी कि दैनिक भास्कर लिखता है, भाजपा कार्यकर्ताओं को पुलिस ने दौड़ा दौड़ा कर पीटा, मंत्री का रास्ता रोकने की कोशिश कर रहे थे, कांग्रेस नेता ने निकाली पिस्टल, पिस्टल तक निकल आई है इस शिलान्यास और फीता कटिंग समारोह में जहां जा रहे थे, लेकिन फिर पिस्टल विस्टल सब निकल गया। कार्यकर्ताओं को ज़बरदस्त तरीके से राजस्थान पुलिस ने पीटा है। अब आपको बता दें ये मंत्री है कौन। मंत्री प्रमोद जैन है दो, दोस्तों, मंत्री प्रमोद जैन भाया, जो कि राजस्थान के मंत्री हैं। इनको, इनका रास्ता जो है, इनका काफिला जो है वो रोकने की कोशिश भाजपा के कार्यकर्ताओं के तरफ से किया गया, जो कि महंगा पड़ा। भास्कर लिखता है कि मंत्री प्रमोद जैन भाया का रास्ता रोक रहे भाजपा कार्यकर्ताओं को पुलिस ने दौड़ा दौड़ा कर पीटा है। लाठीचार्ज से अफरा तफरी का माहौल हो गया। मामला बारां जिले के मंगरोल का है, जहां पर शाम में कल करीब पाँच बजे जो है इस तरीके की घटना सामने आई है। जानकारी के अनुसार मंत्री भाया मंगरोल में सरकारी कॉलेज की बिल्डिंग का उद्घाटन करने जा रहे थे। ये कॉलेज मंगरोल के इटावा रोड पर बना हुआ है। इस कॉलेज का निर्माण केंद्र और राज्य सरकार दोनों के सहयोग से हुआ है, ऐसा कहा जा रहा है। भाजपा कार्यकर्ताओं ने यह आरोप लगाया कि केंद्र और राज्य दोनों ने मिलकर बनाया है, लेकिन भाजपा कार्यकर्ताओं को यहाँ पर बुलाया नहीं गया, इसलिए वो मंत्री के आने से पहले ही भाजपा के जो कार्यकर्ता हैं वो मंत्री साहब का काफिला रोकने के लिए पहुंच गए। लंबी चौड़ी गाड़ियां जा रही थी कांग्रेस के मंत्री की, राजस्थान में जो मंत्री हैं, कांग्रेस की सरकार है ना वहाँ पर, तो उस काफिले को रोकना जो है इन लोगों को भारी पड़ गया। भाजपा देहात मंडल अध्यक्ष दिलीप मीना ने आरोप लगाया है कि इस दौरान युवक कांग्रेस के पूर्व जिला अध्यक्ष शरद शर्मा ने पिस्टल दिखाकर जान से मारने की धमकी तक दे डाली। इस बात से भाजपाइयों में गुस्सा फूट गया और आज़ाद चौक पर जाम लगाकर मंत्री भाया मुर्दाबाद के नारे लगाने लगे। भाजपा कार्यकर्ता शरद शर्मा की गिरफ्तारी की मांग को लेकर ये लोग अड़ गए, इसको गिरफ्तार करो। कुछ देर बाद मंत्री का काफिला आया, जिसको रोकने की कोशिश की भाजपा के कार्यकर्ताओं ने। इसके दौ-, इस दौरान मौजूदा पुलिस भाजपा कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज किया, भीड़ को तितर-बितर करते हुए काफिले को निकाला गया। इसके बाद भाया ने सरकारी कॉलेज में जाकर बिल्डिंग का उद्घाटन किया। महिला छात्रावास और कर्मचारी आवास का उद्घाटन करते हुए उन्होंने पूरा क्रेडिट लिया और इसी क्रेडिट को लेने के लिए भाजपा भी सड़क पर उतर आई थी, लेकिन क्रेडिट के चक्कर में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की पिटाई हो गई। हालांकि मैं इसकी कड़ी निंदा करती हूँ दोस्तों, इस तरीके से पिटना नहीं चाहिए था। क्रेडिट ही तो मांग रहे थे, दे देना चाहिए था क्रेडिट। क्रेडिट से क्या होता है, जनता के हित में काम हो रहा है ना, जनता का फायदा, जनता की भलाई करिए, तभी तो आपको पद मिलेगा, कुर्सी मिलेगी। इस तरीके से कहाँ कुर्सी और पद का जो है सपना देख रहे हैं। दोनों मिलजुल कर, मोहब्बत की दुकान है, आप दोनों मिलजुल कर कर लेते हैं उद्घाटन। इसमें मारने वारने वाली कोई मतलब मारना वारना ठीक नहीं है, पीटना वो भी ऐसे दौड़ा दौड़ा कर बिल्कुल भी नहीं। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।